Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Shraddha और आज मैं आप लोगों के साथ एक ब्लॉग शेयर करने वाली हूं। सो, ये था मेरा रूम और इसे मैंने थोड़ा सा रेनोवेट कर दिया है, थोड़े से चेंजेस कर दिए हैं कुछ न्यू cushions एंड bolsters के साथ। सो, मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है vaccum cushions, जिसके काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ देखे थे मैंने अमेज़ोन में, और उसके बाद मैंने काफ़ी फिंगर क्रॉस करके इसे ट्राई किया है because they are quite pricey. So ये चार पार्सल्स मैंने आज ही रिसीव किए। सो मैंने सोचा इस पर एक छोटा सा व्लॉग बनाया जाए एंड आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। इन केस अगर आप ये vaccum cushions ट्राई करना चाहते हैं तो आपको करना चाहिए या नहीं, ये भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। vaccum cushions कैसे हैं, क्या क्वालिटी है इनकी। सो, पहले तो मैंने ये दो bolsters मंगाए थे। सो, ये काफ़ी अच्छे हैं और इनका जो कवर आया है वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। सो, मेरे बेड का colour white and coffee colour में है। सो, मैंने ये जो कवर है ये भी कॉफ़ी टाइप के ही कलर में मंगाया ताकि थोड़ा सा टेक्सचर जो है मैच कर जाए इसका। और ये दो कवर्स मैंने मंगाए हैं और इन्हें मैं इस पे जल्दी से अटैच कर लूँगी। सो, इसके साथ ये छोटा सा छोटा सा नहीं बोलना चाहिए, एक रस्सी भी दी हुई है। एंड मेरे पास ये एक निडल है जो आप बेसिकली पेटीकोट वगैरह के नाड़े डालने में काफ़ी इजी हो जाता है। किसी भी टेलर शॉप में या फिर सिलाई की दुकान में या फिर DIY स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएंगे। पाँच रुपए या दस रुपए में मिल जाएंगे आराम से। सो इस निडल की हेल्प से मैं इसमें जो है इसका ये जो धागा है, ये जो रस्सी है, ये मैंने डाल लिया है। एंड कवर बिल्कुल फिट आया है। दोनों अलग-अलग ऑर्डर करने पड़े थे, एक साथ नहीं आए थे। सो बहुत काफ़ी अच्छे से आ गया है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, कॉटन है cover. Now we are going to open our vacuum cushions. तो ये देखिए, ये इस तरह के vaccum cushions है, आप देख सकते हैं बिल्कुल पिचके हुए ही हैं, फ्लैट है बिल्कुल। सो काफ़ी फिंगर क्रॉस रखा हुआ था हमने। फाइव cushions का सेट मैंने लिया है, अलग-अलग सेट्स में अवेलेबल है, दो के, पाँच के, छः के, तीन के, आप जितने चाहे ले सकते हैं। ओपन करने के बाद ये इस तरह से फूल जाएगा। सो, जैसे ही आप पैक ओपन करेंगे इसमें एयर अंदर जाएगी और आपका ये जो vaccum cushion है, ये देखिए धीरे-धीरे ये बड़ा होते जा रहा है, अपने आप ये फूलता जा रहा है। सो, पहले तो हमें लगा था कि अरे यार बस इतना ही ये होगा क्या, मतलब और ज़्यादा फ्लफ़ी नहीं होने वाला है, ऐसा सोच के हम थोड़ा से डिसअपॉइंटेड हो गए थे। एंड फिर हमने ओपन कर लिया था तो हम सारे ओपन करने लगे और उसके बाद हमने पैक में लिखा हुआ डिस्क्रिप्शन पढ़ा जिसमें ये लिखा था कि आपको इसे प्रेस करना है और इसे कॉर्नर से एंड साइड से थोड़ा सा शेक करना है तो ये और भी ज़्यादा फ्लफ़ी होगा। सो, यस, बाकी के जो दो पैक है वो भी मैं खोल लेती हूँ। देखिए खोलते ही ये अच्छे से फूल जा रहा था, तो ये काफ़ी अच्छा था, बट उतना फ्लफीनेस नहीं लग रहा था जितना हमने एक्सपेक्ट किया था। ये 22 बाय 22 का कुशन है हमारा। सो, इसे इस तरह से शेक करना था, इसके डिस्क्रिप्शन में लिखा था। देन आपको कॉर्नर से भी शेक करना है और उसके बाद इसे प्रेस भी करना है, तो ये और ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाएगा पहले से। एंड येस इट वॉज हुआ ये बिल्कुल वैसा ही जैसा इसके डिस्क्रिप्शन में लिखा था। एंड काफ़ी सॉफ्ट है एंड काफ़ी अच्छे से ये फूल भी गया था, काफ़ी काफ़ी अच्छा लग भी रहा था। सो फाइव क्वेश्चंस थे, पांचों को हमने इस तरह से शेक करके कॉर्नर से बीच से प्रेस करके अच्छे से प्रेस करके आपने इसे आ, इसे फ्लफ़ी कर लेना है, अच्छे से फूल जाएगा ये। सो, ये देखिए पहले से ज़्यादा मोटा हो गया है और इसके मैंने कवर्स भी ऑर्डर किए थे। सो velvet कवर ऑर्डर किया था और कवर अलग-अलग अवेलेबल थे। सो, मैंने अपनी पसंद से कलर चूज़ किए, फाइव cushions के लिए फाइव कलर्स एंड उसके बाद मैंने ऑर्डर कर लिए। सो, ये olive green and red colour के दो दो मैंने ऑर्डर किए और एक मैंने प्रिंटेड ऑर्डर किया। अलग-अलग कवर कलर्स के अलग-अलग प्राइजेस थे, आप चाहें तो ऑर्डर कर सकते हैं। सारी चीज़ों के मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। काफ़ी अच्छे Cushion Covers हैं, काफ़ी सॉफ्ट हैं, काफ़ी कंफर्टेबल हैं। एंड उसके बाद आप जैसी आपको ज़रूरत हो आप उस तरह से अपने रूम में या अपने हॉल में, अपने डाइनिंग रूम में आप रख सकते हैं। सो जैसा आपको जब आपको जैसा ज़रूरत हो आप वैसा रख सकते हैं। सो ये आफ्टर पिक है। So thank you so much guys. आप लोगों को मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much guys, thank you so much for watching.